अस्सलाम वालेकुम guys, welcome back to my YouTube channel, this is Arslan. So माना जा रहा है और लोग कह रहे हैं कि beast, KGF और jersey एक ही दिन पे रिलीज़ किए जा रहे हैं। ये सारी मूवीज़ एक ही दिन पे रिलीज़ किए जा रही हैं, लेकिन लोग ये भी कह रहे हैं कि इनमें क्लैश होगा। अब सबसे पहले हम बात कर लेते हैं kgf chapter 2 की। kgf chapter 2 का जो हाइप है ना, जो सोशल मीडिया पे उसकी आग लगी हुई है ना उसके ट्रेलर की, और जो तबाही मचा रहे हैं उसके डायलॉग, उसके बीजीएम और उसकी एंड है, मतलब उसको तो हिट होने से कोई रोक ही नहीं सकता ना, मतलब उसका कोई क्लैश ही नहीं बनता मेरे हिसाब से, ठीक है। आपके हिसाब से भी ऐसा ही होगा। और beast जो मूवी है ना, beast ऑब्वियसली एक बहुत ही अच्छी मूवी है, ठीक है, उसमें बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है, लेकिन मैं अगर प्रेफरेंस दूँ ना तो मैं kgf chapter 2 को ज़्यादा दूंगा उसकी हाइप को। और beast जो है वो भी एक बहुत ही अच्छी मूवी है, वो अपनी जगह पे बिजनेस करेगी और kgf chapter 2 अपनी जगह पे बिजनेस करेगी, ठीक है। तो इन दोनों में ऐसा क्लैश नहीं है ना, लेकिन जो ऑडियंस kgf 2 की है वो उसे देखेगी और जो इनकी है वो इन्हें देखेगी, और क्या पता दोनों की ऑडियंस मिल के एक पहले ये भी मूवी देखें और फिर वो भी मूवी देखें, ठीक है। तो इनमें कोई क्लैश नहीं है, ये मूवीज़ हिट होनी ही होनी है, ठीक है। KGF यश से पूछा गया था, जो रॉकी है वो हीरो, उनसे, तो उन्होंने बताया कि उनसे पूछा गया ना, तो उन्होंने बताया कि मैं उनसे पूछा गया कि आप beast और kgf chapter 2 एक दिन पर रिलीज़ होने जा रही हैं, तो आपका इस बारे में क्या ख़याल है? तो उन्होंने कहा कि मैं कभी भी अपने सीनियर एक्टर्स से वो ज़्यादा ऊंचा नहीं सोचता और मैं नहीं अपने आप को उनसे बेहतर मानता और अच्छा मानता अपने काम में, ठीक है। जब मैं ये मानना शुरू कर दूंगा तो मेरा डाउनफॉल शुरू हो जाएगा। और उसने ये कहा है कि beast और KGF मिल के, beast और KGF दोनों मिल के बिज़नेस करेंगी, इन दोनों का कंपटीशन नहीं है, ये दोनों एक चीज़ हैं, ठीक है। तो लोग जिसे पसंद करने जाएंगे वो इन दोनों को देखेंगे, ठीक है। क्या पता हम दोनों की ऑडियंस एक दोनों की मूवीज़ भी देखें तो इससे ज़्यादा और हाइप हो। अब बात कर लेते हैं jersey की। नो डाउट jersey अब रीमेक है, ठीक है, jersey रीमेक है, शाहिद कपूर बना रहे हैं, और अब लोग फिल्में रीमेक से ज़्यादा हट के थोड़ी देखते हैं जो बनी हो, ये जैसे कि KGF 1 आई, KGF 2 आई, उसके बाद बाहुबली आई, ले जो जो ज़्यादा क्रिएटिविटी पे बेस होती हैं और अच्छा सीन जिनमें होता है और न्यू होती है ना, वो लोग ज़्यादा देखना पसंद करते हैं। नो डाउट शाहिद कपूर एक बहुत ही अच्छे एक्टर हैं, I like him, और लेकिन वो इन दोनों के सामने ऐसे लग रही है, ठीक है। तो it's like this and it's this. तो आप लोग समझ ही गए होंगे मैं इस बारे में कोई और मज़ीद बात नहीं करना चाहता, लेकिन jersey को इस दिन पे इन्हें रिलीज़ नहीं करना चाहिए, ठीक है। और KGF chapter 1, chapter 2, इन सब का तो हाइप जो बना था, और अब जो ट्रेलर पे इसने रिकॉर्ड बना दिया पहले दो दिन में कि पता नहीं कितने जितनी लैंग्वेजेस में मिला के उन्होंने रिलीज़ किया तो 100 मिलियन से क्रॉस कर गए उस दिन ने। तो ये एंड कर गया। और उसके बाद beast बहुत ही अच्छी मूवी है, और नो डाउट जो यश हैं वो क्रश हैं आजकल सब बॉयज़ के भी और गर्ल्स के भी ऑब्वियसली होंगे, लेकिन एंड कर गया वो बंदा। और I hope so कि इन दोनों मूवीज़ ने बहुत ही ज़्यादा बिजनेस करना है और पैसे कमाने हैं। और जहाँ तक बात आती है ना इनके मेकिंग की, मतलब ख़र्चा कितना है या इनका बजट कितना रहा है, तो वो 80 करोड़ था पिछली KGF 1 का, और लगता बिल्कुल भी नहीं है कि ये KGF 1 80 करोड़ में बनी हुई है। वो डायरेक्टर बहुत अच्छे हैं और बड़े बड़े हिसाब से बजट को ना वो मोल्ड करते हैं, और ये 100 मिलियन में, 100 करोड़ में सर सॉरी बनी है। 100 करोड़ ये बहुत ज़्यादा बजट नहीं है। अब ट्रेलर देख के ऐसा लग रहा है कि ये, मैंने बार बार ट्रेलर देखा, ठीक है, कभी वो पार्लियामेंट में घुस रहा है, कभी कहीं वो, कभी कहीं, तो it's a very big movie. तो मुझे नहीं लगता कि ये 100 करोड़ में बनी होगी, ठीक है, लेकिन उसका बजट ये है और आप खुद देख लें कि ये कितने अच्छे से उन्होंने बजट को यूटिलाइज़ किया है और कितनी अच्छी वो मूवी उन्होंने बनाई है। I hope so guys कि आपके पॉइंट ऑफ व्यूज़ भी यही होंगे। And please like my video and subscribe to my YouTube channel. और अगर किसी भी रिएक्शन बनाना हो तो कमेंट में बताएं, I will try to make it, okay.